Hello and welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि क्या pleco fish लीगल है या इलीगल है। pleco fish को हम लोग Suckermouth Catfish के नाम से भी जानते हैं और जो इनको कॉमन pleco भी बोला जाता है। सो, एक इंडिया के साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है शिव कुमार, वो professor and head of FRIC हैं। FRIC के बारे में आप पता लगा सकते हैं अपने इंटरनेट्स में जाकर, आप वहाँ पे देख सकते हैं कि FRIC क्या है। एक रिसर्च टीम बनाती है, उस टाइप से रिसर्च करती है वो लोग। तो Shivakumar Magada और उनकी टीम जो है ना, उन्होंने ये बताया कि इन fishes को ऑर्नामेंटल fish के तौर पे बेचा जाता है, बट प्रॉब्लम वहाँ आ जाती है जब कोई इन्हें इनकी साइज़ की वजह से इन्हें अपने लोकल वाटर बॉडीज़ में रिलीज़ कर देता है, चाहे कि वो छोटे पॉन्ड्स हो या फिर छोटी नदियाँ हों, जब वहाँ पर रिलीज़ कर देता है। क्योंकि एक्वेरियम में उन्हें रखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है अगर उनका साइज़ बड़ा हो जाता है तो, क्योंकि यार उन्हें घूमने का स्पेस नहीं मिलेगा, इधर उधर जाने का स्पेस नहीं मिलेगा, तो सिंपल सी बात है आपके एक्वेरियम के लिए बहुत बड़ी हो जाएगी और आपको भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो आप क्या करोगे, आप सोचते हो कि उसे एक लोकल वाटर बॉडीज़ में डाल दिया जाए। लेकिन उन्हीं के बारे में उन्होंने ये भी बताया है कि अगर इनकी पॉपुलेशन कम रहेगी, जैसे कि जब आप क्या करते हो इस इन लोगों को, मतलब इन लोगों को नहीं, इस मछली को आप लोकल वाटर बॉडीज़ में मतलब छोड़ देते हो, तो अगर उनकी पॉपुलेशन वहाँ पे कम रहेगी तो वो उतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं रहेंगे। लेकिन एक चीज़ तो सिंपल है, जहाँ पे अगर बहुत सारे प्लेकोज मिल गए, फीमेल pleco और मेल pleco, तो उसके साथ क्या होगा, उनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ती चली जाएगी। तो उनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे जब बढ़ती चली जाएगी, और जैसा कि आपको पता है Suckermouth catfish 2 फीट से 2.5 फीट तक ग्रो कर सकती है, और ये breeding के लिए जब 6 इंच के होते हैं ना, तब ये breeding के लिए रेडी हो जाते हैं और ब्रीड कर सकते हैं, और इनका लाइफ स्पैन भी 10 से 15 साल का होता है। तो ये हमारे इंडियन वाइल्ड लाइफ के लिए थ्रेट बन सकता है। अब सवाल ये है कि थ्रेट कैसे बनेगा, ये भी तो एक तरीके का fish है ना। तो जैसा कि आपको मैं बता दूं कि अमेरिका के कुछ पॉन्ड्स में, कुछ छोटी नदियों में देखने को मिला है कि ये फिशों ने डिस्ट्रक्शन मचा दिया है और इनका जो पॉपुलेशन है ना, वो रोकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कैसे मुश्किल है मैं आपको बताता हूँ। तो pleco fish जो होते हैं ना, वो होते हैं ऑमनीवरस, मतलब ऑमनीवरस species हैं, मतलब दोनों खा सकते हैं, नॉनवेज भी खा सकते हैं और वेज भी खा सकते हैं, जैसे एल्गी भी खा सकते हैं और क्या होगा दूसरे मछलियों के अंडे भी खा सकते हैं। तो अगर एक दो अगर पूरे पॉइंट्स में हुई pleco fish तो उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जैसे ये मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगी तो उनसे क्या होगा, जो दूसरी fishes जो अंडे देंगी ना, ये उनके अंडे खा जाएंगे ये सारी मछलियाँ, मतलब pleco fish जो होगी।
वो मछलियों के अंडे खा जाएंगे, जिस वजह से क्या होगा, वहाँ के जो अलग मछलियाँ होंगी उनकी ग्रोथ रुक जाएंगी। अलग जो species की मछली होंगी ना, उनकी ग्रोथ रुक जाएगी। सिंपल सी बात है, ग्रोथ रुकने का मतलब क्या है कि उनके एंसिस्टर आ नहीं पाएंगे, उनकी पॉपुलेशन बढ़ नहीं पाएगी, और सिर्फ किसकी पॉपुलेशन बढ़ेगी, उस जगह के pleco fish की पॉपुलेशन बढ़ेगी। और इनके पॉपुलेशन को रोकना बहुत ही ज़्यादा हार्ड काम है, क्योंकि ये बहुत हार्डी fish होती है। हार्डी fish कहने का मतलब जो किसी भी एक्सट्रीम कंडीशन में सर्वाइव कर ले, लो ऑक्सीजन के साथ और, अ, लो वाटर कंडीशन में सर्वाइव कर ले, उसे बोला जाता है हार्डी fish. तो ये, ये भी होती है। साथ साथ इनका पॉपुलेशन को रोकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये fish एडिबल नहीं है, मतलब आप इसे खा नहीं सकते। क्यों नहीं खा सकते? क्योंकि इसमें लेस मीट होता है और स्पाइनी बॉडी होता है। अगर आपके पास pleco है, अगर आपने अपने pleco को कभी छुआ होगा तो आपको पता चलेगा कि pleco बहुत ही ज़्यादा ठोस रहती है। सो ये दिक्कत आ जाएगा हम लोग की इंडियन वाइल्ड लाइफ के साथ, इसी वजह से साइंटिस्ट ने इस पे बैन लगा दिया है। तो आप क्या करें जो आपके पास अगर pleco fish है तो, तो अगर आपके पास pleco fish है पहले से तो क्या कीजिए कि आप उसे रखिए, बट उसे रखिए जब तक वो मर ना जाए, क्योंकि आप उसे वाइल्ड लाइफ में रिलीज़ करना, मैंने आपको बताया, एक थ्रेट बन सकता है। तो आप ऐसा बेवकूफ़ वाली हरकतें मत करना और उन्हें ऐसे वाटर बॉडीज़ में मत छोड़ना। सो ये इन्फॉर्मेशन था pleco fish के बारे में कि क्या वो इलीगल है या लीगल है। तो सिंपल सी बात है, वो इलीगल है, और लेकिन अगर आपके पास पहले से तो आप रख सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन अब क्या आ जाता है ना, अब लोग पूछते हैं कि यार अगर कैटफिश नहीं रखेंगे, Suckermouth catfish नहीं रखेंगे, तो ऐसा कौन सा fishes रखें जिस वजह से क्या होगा, हमारा एक्वेरियम साफ रहे। उसका कुछ ऑल्टरनेटिव तो आना चाहिए ना Suckermouth catfish का, क्योंकि बहुत लोगों को, आ, पसंद है कि वो Suckermouth catfish उन लोगों के एक्वेरियम में साफ़ रखती है। तो हाँ, उनका बहुत सारा ऑल्टरनेटिव fishes हैं जिनके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि ये वीडियो पहले ही बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है। तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो इस वीडियो को, और इंतज़ार करो एक और वीडियो का जिसमें मैं बताऊंगा कि pleco fish का ऑल्टरनेटिव fish क्या-क्या है, मतलब Suckermouth catfish के ऑल्टरनेटिव fish क्या-क्या है, और 5 species ऑफ fish मैं लेकर आऊँगा और आप लोगों को बताऊंगा। So thank you guys for watching this video. मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय।